हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बेटा। आज हम Grammar का सेकंड पार्ट करने जा रहे हैं, वॉइस। कल हमने किए थे प्रेजेंट पर प्रेजेंट सिंपल किए थे, जिनको इंडेफिनिट भी बोल देते हैं। आज हम करेंगे प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस। तो प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस, कॉन्टीन्यूस का मतलब होता है लगातार, ठीक है। कॉन्टीन्यूस का मतलब होता है लगातार। तो प्रेजेंट में जो लगातार अभी काम चल रहा है उसको प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस बोलते हैं। कल हमने किया था प्रेजेंट सिंपल, जिसमें मतलब हमने जो रूटीन में हम काम करते हैं उसके लिए हम प्रेजेंट यूज़ करते हैं। जैसे कि हम रोज़ नहाते हैं, रोज़ ब्रश करते हैं, तो वो प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनिट हो जाता है। तो आज प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस की बात हो रही है। प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस मतलब जो आज के टाइम में हम काम कर रहे हैं। जैसे कि मैं आपको अभी वॉइस पढ़ा रही हूँ, रही हूँ मतलब अभी मैं एट प्रेजेंट वो काम कर रही हूँ, ठीक है। तो इसको प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस बोलते हैं। तो एक्टिव में इसको कहते हैं सब्जेक्ट, इसके साथ लगता है सब्जेक्ट जो पहले आता है, subject is am are, verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G use होता है। अब आप बोलोगे कि मैम आपने कल भी इज एम आर करवाया था पैसिव में, तो हमें कैसा पता चलेगा कि वो कॉन्टीन्यूज़ है या प्रेजेंट है, प्रेजेंट सिंपल है। तो बेटा कल जो मैंने करवाया था उसमें था सब्जेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है, या फिर नेगेटिव में डू और डज लगा होगा। तो इससे आपको पता चलेगा कि हमने पैसिव में बनाने के लिए इज एम आर यूज़ करना है। तो यहाँ पे आपको ऑलरेडी इज एम आर लगा हुआ मिल रहा है, पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी है। आई एन जी से पहचान होती है कि प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस का ये टेंस है, ठीक है। तो इसमें आपने क्या करना है, ऑब्जेक्ट आगे ले आओगे, इज एम आर वैसे का वैसा, ये आई एन जी हटा के हम क्या लगा देंगे, बीइंग लगा देंगे। वर्ब की थर्ड फॉर्म हो जाएगी और सब्जेक्ट, ठीक है। जैसे she is cooking a food, अब शी यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट है, ठीक है। इज क्योंकि शी है, मैंने आपको कल बताया था, इज सिंगुलर के साथ लगता है, एम आई के साथ लगता है, आर प्लूरल के साथ लगता है। तो हमारे पास सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर, तो इसलिए हमने इज लगाया। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कुक हो, कुक हो गई, आई एन जी लग के क्या बन गया, कुकिंग बन गया। ऑब्जेक्ट क्या है, अ फूड, ठीक है। तो अ फूड इज बीइंग, अब आई एन जी को हटा के हमने क्या लगा दिया, बीइंग, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या बन गई, वर्ब की थर्ड फॉर्म, और सब्जेक्ट पीछे आ गया। A food is being cooked by her. अब नॉट का सेंटेंस है तो इज एम आर के बाद नॉट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई एन जी, तो object is am are not being, verb की थर्ड फॉर्म और subject. They are not speaking the truth, the truth is not being spoken by them.
ठीक है जी, इसी तरह से हमारा इंटेरोगेटिव है is am are helping verb आगे आ जाएगी सब्जेक्ट नॉट लगा है या नहीं लगा, ये आपने देखना है वर्ब की first form I N G object इसी तरह से बीइंग यहाँ पे हम बीइंग I N G हटा के बीइंग लगा देंगे। तो is not the peon ringing a bell is the bell not being rung by the peon ठीक है तो इस तरह से ये आपके प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस वाले टेंसेस ये पैसिव्स हैं, वो कंप्लीट होते हैं। उम्मीद आपको समझ में आ गए होंगे। अपनी बुक में से एक्सरसाइज निकाल के बेटा इसकी प्रैक्टिस करो। पूरे दस दस से पंद्रह एक्सरसाइज आपको दे रखी हैं, ठीक है? सेंटेंस दिए हुए हैं, उनको आप करके देखो। कहीं से कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप मेरे को कभी भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, ओके? ओके बेटा, हैव अ नाइस डे।